तो आज के इस वीडियो में हम लोग आपॉजिट वर्ट से याने की विलोम सब्द को सीखने वाले हैं तौ आप इस वीडियो को बिना स्किप्ट की ये पूरा अंत तक ध्यान से देखिए तो चलिए सुरू करते हैं आज के इस वीडियो को तो देखिए अपोजिट वर्ड्स का मतलब होता है विप्रितार्थक सब्द इसे उल्टा सब्द या विलोम सब्द भी कहते हैं और अपोजिट वर्ड्स को एंटो नेम्श के नाम से भी जानते हैं तो देखिए इस तरफ हम लोग देखेंगे वर्ड्स और दूसरे तरफ हम लोग देखेंगे इन वर्ड्स का अपोजिट वर्ड्स क्या होगा तो देखिए फस्ट में है ओपेन तो ओपेन का अपोजिट होगा क्लोज ओपेन मींश खोलना और क्लोज मींश बंद करना तो खोलना का अपोजिट यानि उल्टा होगा बंद करना आगे है बर्थ बर्थ मिन्स जन्म लेना और डेथ मिन्स मृत्यू यानि कि मरना तो इस तरह से बर्थ का अपोजिट होगा डेथ नेक्स्ट है अप अप का अपोजिट डाउन Up means उपर और Down means नीचे Next है First तो First का opposite होगा Last First means प्रथम और Last means अंतिम Next है Hot Hot means गरम और Cold means थंडा तो Hot का opposite Cold Clean Clean means साफ करना और Dirty means गंदा करना तो Clean का opposite होगा Dirty आगे है In In का Out In means अंदर और Out means बाहर तो In का opposite होगा Out Pull Pull का opposite होगा Puss Pull means खिंचना और Puss means धक्का देना Next है Happy Happy का opposite Side Happy means खुस और Side means उदास Next है Short Short means छोटा और Long means लंबा तो Short का opposite होगा Long Next है Buy Buy means खरिदना और Sale means बेचना तो Buy का opposite Sell फिर है Loss Loss का opposite होगा Profit Loss means Honey और Profit means Love फिर है Give Give का opposite Take Give means देना और Take means लेना तो देना का लेना यानि Give का opposite Take फिर है Friend Friend का opposite Inamy Friend means मित्र और Inamy means सत्रू यानि की दूसमन Next है Near Near means होता है नजदीक तो Near का opposite होगा फार यानि की दूर फिर है Soft Soft का opposite होगा Hard Soft means मुलायम और Hard means कठोर आगे है Sweet Sweet means मीठा तो मीठा का हो जाएगा खटा यानि की साउर तो Sweet का opposite साउर फिर है Right Right means सही और Wrong means गलत तो Right का opposite Wrong फिर है Give Give का Take फिर है Many Many means बहुत सारा और Many का opposite होगा Few यानि की थोड़ा सा यानि की कम मात्रा में तो Many का opposite Few Next है Go Go का opposite होगा कम Go means जाना और कम मीन्स आना तो जाना का आना Next है Good Good means अच्छा तो अच्छा का हो जाएगा बुरा यानि की Good का opposite होगा Bide फिर है Love Love means प्यार करना या प्रेम करना तो Love का opposite होगा Hate यानि की घ्रिना करना फिर है Reach Reach means होगा Amir तो Amir का हो जाएगा Poor यानि की गरीब तो इस तरह से Reach का opposite Poor तो फ्रेंच इस वीडियो में हम लोगों ने कुछ opposite words को सिखा तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद झाल को सब्सक्राइब करना ना भूलें